नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
आलू प्याज का थोक मार्केट ठंडा, बीस रुपए प्रति किलो चल रहे भाव। अब भी सात हजार दो सौ रुपए पर सोयाबीन, छह सौ से सात सौ बोरी की आवक।
तेल की कीमतों में रिकॉर्ड वृद्धि अक्टूबर 2018 में देखी गई थी, लेकिन एक बार फिर इसकी कीमतें आसमान छू रही है। मौजूदा समय में कच्चे तेल के दाम 75 डॉलर प्रति बैरल से ऊपर निकल गए हैं।
दरअसल अमेरिका और ईरान के बीच परमाणु समझौते को फिर से शुरू करने में देरी की वजह से ईरानी तेल निर्यात में वृद्धि हुई है। इसी हफ्ते ओपेक प्लस की बैठक के परिणाम आने हैं। निवेशकों की नजर इस बैठक के परिणाम पर टिकी है। अगस्त के लिए ब्रेंट क्रूड 22 सेंट या शून्य दशमलव तीन प्रतिशत बढ़कर छिहत्तर दशमलव चालीस डॉलर प्रति बैरल हो गया था, जबकि अगस्त के लिए US West Texas Intermediate crude 25 cent या शून्य दशमलव तीन प्रतिशत ऊपर चौहत्तर दशमलव तीस डॉलर प्रति बैरल पर था। ओपेक प्लस की बैठक 1 जुलाई को होगी और अगस्त में आपूर्ति में कटौती को और कम किया जा सकता है। Bureau report, BCN news.
शहर के थोक फल बाजार में आम की आवक अब कम होने लगी है। बताया जा रहा है कि जुलाई माह के मध्य तक शहर में आम आना बंद हो जाएगा।
बाजार में फिलहाल दशहरी, लंगड़ा, नीलम, तोतापरी आदि आम आ रहे हैं। तोतापरी को छोड़ अन्य सभी आम उत्तर प्रदेश से आ रहे हैं। आवक अधिक होने के कारण इस साल आम के दाम भी काफी नियंत्रण में रहे। खुदरा बाजार में बैगन फली आम तीस रुपए प्रति किलो तक बिके, जबकि दशहरी आम पचास से साठ रुपए प्रति किलो तक बिक रहे हैं। फलों के थोक व्यापारी ने बताया कि इस साल आम की फसल लेट हुई है और इसी प्रकार पैदावार भी बम्पर रही। देश के अन्य राज्यों में लगे लॉकडाउन के चलते सीजन में मांग भी कम है, जिसके चलते शहर के बाजार में भरपूर मात्रा में आम उपलब्ध रहा। थोक बाजार में दशहरी आम बीस से पच्चीस रुपए, लंगड़ा आम पच्चीस रुपए, नीलम आम पंद्रह से सत्रह रुपए, तोतापरी आम पंद्रह रुपए प्रति किलो के हिसाब से बिक रहा है। Bureau report, BCN news.
दुनिया की प्रमुख मुद्राओं की तुलना में अमेरिकी मुद्रा में रही नरमी के कारण आज अंतरबैंकिंग मुद्रा बाजार में रुपया एक पैसे मजबूत हुआ और कारोबार की समाप्ति पर एक डॉलर चौरात्तर दशमलव उन्नीस रुपए का बिका।
भारतीय मुद्रा पिछले कारोबारी दिवस पर दो पैसे तुड़कर चौहत्तर दशमलव बीस रुपए प्रति डॉलर पर रही थी। रुपए की शुरुआत चार पैसे की गिरावट में चौहत्तर दशमलव चौबीस रुपए प्रति डॉलर पर हुई।
आज यह चौरात्तर दशमलव सत्ताईस रुपए प्रति डॉलर और चौरात्तर दशमलव अठारह रुपए प्रति डॉलर के बेहद सीमित दायरे में रहा। कारोबार की समाप्ति पर यह एक पैसा चढ़कर इकहत्तर दशमलव उन्नीस रुपए प्रति डॉलर पर पहुंच गया। दुनिया की अन्य छह प्रमुख मुद्राओं के बास्केट में डॉलर में रही नरमी से रुपए को बल मिला है। Bureau report, BCN news.
वर्ष 2021 सोयाबीन के लिए अच्छा रहा है। थोक मार्केट में सोयाबीन पिछले दो माह से मिल रहे सात हजार दो सौ रुपए के भाव अब तक जारी है। इस बार इसके भाव में बहुत अधिक गिरावट नहीं आई है।
इसके चलते किसानों को सोयाबीन अच्छे भाव मिल रहे हैं। भाव अच्छे मिलने के चलते ही मार्केट में अभी भी 600 से 700 बोरे सोयाबीन की आवक हो रही है। व्यापारियों के अनुसार जिन किसानों के पास माल पड़ा था वह भाव अच्छा मिलने के चलते निकाल रहे हैं। नया सोयाबीन आने के बाद भी किसान इसी तरह का भाव चाहते हैं। इसके चलते इस बार सोयाबीन बीजों की तरफ किसानों का अच्छा रुझान देखा गया। वहीं चना और तुअर के भाव में गिरावट आई है। चना 4,500 से 4,750 रुपए और तुअर 5,800 से 6,350 रुपए प्रति क्विंटल के भाव से चल रही है। Bureau report, BCN news.
आलू प्याज से लेकर अदरक का थोक मार्केट ठंडा पड़ा हुआ है। मार्केट में डिमांड नहीं होने से माल की बिक्री नहीं हो पा रही है। घर घर में प्याज स्टॉक में रखी होने से प्याज की डिमांड अभी बहुत कम चल रही है। इसी कारण प्याज के भाव में कोई बढ़ोतरी नहीं है। इस समय थोक में सुपर क्वालिटी का प्याज बीस रुपए और थोड़ा नीचे क्वालिटी का प्याज नौ से दस रुपए प्रति किलो चल रहा है।
इसके चलते चिल्लर बाजार में सफेद और लाल प्याज के भाव 15 से 20 रुपए प्रति किलो पर ही बने हुए हैं। वहीं थोक बाजार में आलू के भाव 10 से साढ़े बारह रुपए प्रति किलो और चिल्लर में 20 रुपए प्रति किलो चल रहे हैं। इस समय जहां अन्य सब्जियां लोगों का बजट बिगाड़ने का काम कर रही है, वहीं आलू प्याज और अदरक राहत दे रहे हैं। अभी लहसुन का पोजीशन टाइट चल रहा है। थोक में ही इसके भाव सत्यासी से नब्बे रुपए होने के चलते यह चिल्लर में 110 से 120 रुपए प्रति किलो चल रहा है। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
आलू प्याज का थोक मार्केट ठंडा, बीस रुपए प्रति किलो चल रहे भाव। अब भी सात हजार दो सौ रुपए पर सोयाबीन, छह सौ से सात सौ बोरे की आवक।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।